हेलो दोस्तों, मैं Rakesh Choudhary आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital tyari के यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम बात कर रहे हैं RS Aggarwal English वाली बुक के बारे में, जिसमें हमारा चैप्टर चल रहा है simplification और उसका पार्ट देख रहे हैं पार्ट नंबर 38। स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर 38 जो कि स्टार्ट हो रहा है 531 से। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 531 देखिए। If x plus y is equals to 2a, then the value of a upon x minus y plus a upon y minus a is। चलिए निकाल लेते हैं, तो कैसे होगा ये देखिएगा। A upon x minus y plus a upon y minus a, LCM लिया तो कितना आ गया, x minus a y minus a। x minus a से x minus a गया, y minus a बचा, उसका a से multiplication a y minus of a square plus y minus a से y minus a गया, x minus a बचा, उसका a से multiplication a x minus of a square. ठीक है, चलिए और देख लेते हैं। Minus a square minus a square minus of two a square हो गया, a y plus a x, तो a कॉमन ले सकते हैं हम यहाँ पर, अंदर क्या रह जाएगा, x प्लस वाई रह जाएगा, और नीचे हम देख पा रहे हैं क्या आ रहा है, x माइनस ऑफ ए और y माइनस ऑफ ए। अब x प्लस वाई की जो वैल्यू है वो हमारे पास कितनी है, टू ए दिख रही है हमें, तो यहाँ पर वैल्यू रख सकते हैं हम टू ए, तो ये लीजिए ऊपर वैल्यू रख ली इसकी जगह टू ए, तो टू ए रखेंगे तो टू ए का ए से मल्टीप्लीकेशन तो टू ए स्क्वायर हो जाएगा, तो two a square minus of two a square upon आपका x माइनस ए और y माइनस ए है, तो मैं देख सकता हूँ माइनस और ये प्लस दोनों ऐड होकर जीरो हो गए, जीरो में इसका डिवाइड करेंगे तो जीरो ही आएगा, इसका मतलब सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन नंबर 531। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 532 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 532 देखिए, 421 डिवाइडेड बाई 35 मल्टीप्लाई 299.97 अपॉन 25.05। तो 299 जो है इसे तो हम लिख लेंगे डेफिनेटली 300, इसे हम लिख लेंगे 25, ये 421 है तो ये 35 हो रहा है, तो इसको थोड़ा 420 लिख लेते हैं अप्रोक्सीमेशन के लिए, ताकि डिवीजन में डिवाइड करने में दिक्कत नहीं आए। तो 420 upon 35 multiply 300 upon 25 equals to question mark उसका स्क्वायर। ठीक है, अब इसको सॉल्व करना है, कर लेते हैं। तो 25 से तो डेफिनेटली ये कैंसिल हो गया, 4 8 12 टाइम्स। ठीक है, और कुछ कैंसिल हो रहा हो तो देख लेते हैं। तो 7 से गया ये 5 टाइम्स और 7 से ये जा रहा है कितना, 6 टाइम।
फिर 5 से इसको कर लेते हैं तो कितना 12 टाइम्स, 12 इंटू ट्वेल्व कितना 144 इक्वल्स टू क्वेश्चन मार्क, उसका स्क्वायर हटेगा तो इधर स्क्वायर रूट होगा तो रिजल्ट आ जाएगा 12, जो कि हम देख सकते हैं फोर्थ ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 533 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 533, देखिए अप्रोक्सीमेट करना इनको, तो इसको मैं ले सकता हूं 2020, इसको मैं ले सकता हूं 16, इसको मैं ले सकता हूं 225, इसको मैं ले सकता हूं 125। बस हो गया अब हमारा काम। तो ले लेते हैं इसको, पहले मल्टीप्लाई करना है, कर लेते हैं। कितना हो गया 320 प्लस 225 प्लस 125, ऐड करना है इनको, ऐड कर लेते हैं। ये 5 और ये 600 और ये हो गया आपके 670, जो कि ऑप्शन तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 534 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 534, देखिए सिंपल सा इसकी वैल्यू निकालनी है तो निकाल लेते हैं। 3625 मल्टीप्लाई कह रहा है आपको, तो इसको उधर भेज देते हैं। Question mark is equals to 1450 upon 3625 ये लिखा हुआ है। चलिए कैंसिल हो रहा है, उससे कैंसिल करके आंसर देखते हैं। 25 से कैंसिल करके देखते हैं इसको, तो 25 से ये गया वन टाइम, फिर कितना बचा आपके पास 36 है तो ये हो गया 11, तो फिर ये गया 4 टाइम्स, फिर कितना रह गया 12, तो फिर ये गया 5 टाइम्स। 25 से इसको देख लेते हैं, 145 है तो ये चला जाएगा आपके 4 और 3, 4 और 1 कितना 5 टाइम्स, 125, पीछे कितना रहेगा ये रहेगा 20 और ये 0 है तो 200, तो ये जाएगा फिर कितना हम देख सकते हैं 8 टाइम्स। ठीक है, कितना आ रहा है 58 अपॉन 145। तो अब हम देखें और किसी से ये कैंसिल हो रहे हो तो, तो और किसी से जैसा कि ऑप्शन दिख रहा है हमें यहाँ पर, क्योंकि 25 से किया तो 145 है तो डेफिनेटली ये 4 और 5 हो गया 125, पीछे रह गया कितना 20, तो ये 0 था तो 200 ये 8 टाइम्स आपके जा रहा है। चलिए अब और किसी से कैंसिल हो रहा है ये, चलिए इसको कैंसिल कर लेते हैं हम 29 से, तो 29 से ये जा रहा है कितना 2 टाइम्स, और 29 से इसको करें तो 9 का 5 से ये 45 और ये 100, ठीक है, ये गया 5 टाइम्स, तो 2 बाई फाइव मतलब सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 535 उसके बारे में।
535 आपको कह रहा है अप्रोक्सीमेट वैल्यू कह रहा है, तो हम देख सकते हैं ये कितना हो गया 128.43 है, तो इसको 128 लेते हैं एक बार के लिए। ये 30.21 है तो इसको 30 ले लेते हैं एक बार के लिए। चलिए 128 और ये 30 हो गया 158, ये क्वेश्चन मार्क है, तो 173 माइनस ऑफ 158, ठीक है, माइनस करना कर लेते हैं। अच्छा पॉइंट में ही है तो चलिए फिर अप्रोक्सीमेट क्यों लेना जब आंसर पूरा का पूरा पॉइंट में ही आ रहा है तो, तो सीधा ऐड ही करते हैं, थ्री और वन फोर, फोर और ये टू कितना सिक्स, फिर 128 और 30 कितना 158, ठीक है, इक्वल्स टू में कितना है 173। क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है, 173 में से 158.64 आप लेस करेंगे तो आप देख सकते हैं 64 करेंगे तो 0.36 तो बचेगा ही आपके पास, तो 0.36 में तो एक ही ऑप्शन दिख रहा है जो कि ये है, और 36 करेंगे तो 59 हो जाएगा, फिर ये 60 और ये देखें हम 13 और ये बिल्कुल सही है, ई ऑप्शन आपका सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 536 उसके बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 536, सिंपल सा इसको कैलकुलेट करना है। 123 मल्टीप्लाई ट्रिपल नाइन प्लस 123, तो 123 मैं कॉमन ले सकता हूं, तो ट्रिपल नाइन प्लस कितना हो गया 1, और ट्रिपल नाइन प्लस वन आपको पता है कितना हो जाएगा 1000, वो इसके साथ मल्टीप्लीकेशन में लग जाएगा, तो ये लग गया, तो आंसर आ गया हमारा जो कि ऑप्शन कौन सा, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 537 उसके बारे में। इसको करना है तो डायरेक्ट ये फॉर्मूला दिख रहा है आपको, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये ए है और ये बी है, तो ऊपर हो गया ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर। तो ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर होता है आपके two times of A square plus B square. नीचे क्या है आपके A into A, A square plus B square, cancel हो रहा है कुछ, बिल्कुल ये कैंसिल हो गया, फाइनली क्या बच गया टू, इसका मतलब आपका फोर्थ ऑप्शन सही है। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 538 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 538, देखिए सिंपल ऐड करना है, कर लेते हैं। तो पहले इनको देख लेते हैं, ये कितने हो गए 9 और 4 कितना हो जाएगा 3, फिर ये 6 और 1 7, फिर ये 9, फिर 3 और 2 5 और 7 और 1 8।
चलिए ये कितना हो रहा है यहाँ पर देख लेते हैं, एट और सिक्स कितना हो गया, ये एट और सिक्स फोर्टीन हो गया, फिर सेवन और ये सिक्स हो गया कितना थर्टीन, फिर ये वन फोर और फोर कितना एट हो गया, फिर इसे हम देखें फोर और फाइव कितना नाइन हो गया, फिर एट और सिक्स कितना हो गया ये फोर्टीन हो गया। इसमें से माइनस करना है ये eight five nine seven three, answer आ जाएगा आपका। तो कितना आ जाएगा, तो मैं देख सकता हूँ ये हो जाएगा वन, थर्टीन है, ये कितना है आपके सेवन होगा तो ये सिक्स, फिर ये कितना सेवन और ये नाइन होगा तो सेवनटीन, ये एट, फिर ये कितना एट और ये फाइव होगा तो ये कितना थ्री, ऐसा कुछ दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है ऑप्शन में तो। तो फिर ये कितना होगा यहाँ पर थर्टीन, तो ये थ्री और ये फाइव होगा तो ये हो जाएगा आपके कितना, फोर्टीन में से एट कर लिया तो सिक्स आ जाएगा, तो सिक्स थ्री एट सिक्स वन आपका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है फाइव थर्टी एट के बाद में फाइव थर्टी नाइन, उसके बारे में क्या कह रहा है क्वेश्चन फाइव थर्टी नाइन देखिएगा, सॉल्व करना है, इसे कर लेते हैं, सिंपल सा हिसाब है। पहले ऐड करना है, ऐड करने वालों को ऐड कर लेते हैं, फिर उसमें से माइनस कर लेंगे, एक ही बात है। ये हो गया कितना नाइन और सिक्स फाइव मतलब फिफ्टीन, फिर ये कितना है फाइव और सेवन आप देखेंगे ये हो गया फिफ्टीन और सेवन हो गया ट्वेंटी टू, तो उसका टू, फिर ये इलेवन हो गया, फिर ये जीरो है इलेवन और ये सेवन कितना हो गया आपके पास एटीन, तो ये एट आ गया और ये वन, तो ये फोर और ये टू कितना सिक्स, और अब कुछ है नहीं तो ये सिक्स लीजिए, फिर फोर और थ्री ये कितना सेवन लीजिए। चलिए थ्री वन टू फाइव उधर प्लस का इधर आकर माइनस का होगा तो माइनस का होगा तो इसके साथ ही ले लेते हैं, ये कितना नाइन हो गया, टू और एट ये टेन हो गया, फिर ये टू और सेवन नाइन हो गया, फिर वन और थ्री ये फोर हो गया। इसमें से इसको माइनस कर लेंगे, हमारा आंसर आ रहा है। तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व में से नाइन करोगे तो ये आपके पास रह जाएगा कितना यहाँ पर थ्री, फिर ये कितना सेवन, फिर ये सिक्सटीन है तो ये सेवन, फिर ये कितना सिक्स है, फोर है तो ये कितना टू, टू सेवन सेवन थ्री, मतलब तीसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव फोर्टी, उसके बारे में कर लेते हैं इसे। 14 multiply 627 upon square root of 1089 जो कि 33 का होता है, इक्वल्स टू क्वेश्चन मार्क का क्यूब प्लस 141। चलिए 11 से कर लेते हैं इसको, तो ये गया थ्री टाइम्स, ये गया फाइव टाइम्स, फिर कितना बचा सेवन, तो गया सेवन टाइम्स। फिर थ्री से इसको कर लेते हैं तो ये गया वन टाइम, फिर 27 तो 19 टाइम, ठीक है। फिर 14 का 19 से मल्टीप्लीकेशन करना है तो 14 का 20 से करोगे तो कितना होगा 280, उसमें से आपको 14 लेस करना है तो उसमें से आप 14 लेस कर लोगे तो कितना आ जाएगा ये 70 और ये कितना 66।
ठीक है, 14 का 19 से ही मल्टीप्लीकेशन करना था तो हमने 14 का 20 से कर लिया तो 280 हो गया, एक बार 14 कम कर लिया तो ये हो गया आपके पास कितना 266। 141 इधर लाकर माइनस कर दीजिए और ये जो निकालना है वो एज इट इज यहीं पर है, तो इसमें से इसको लेस कर लेते हैं तो कितना बचेगा, ये हो गया 5, ये हो गया 2, ये हो गया 1 और ये क्यूब है तो इधर लग जाएगा क्यूब रूट, तो आंसर आ जाएगा 5, जो कि हम देख सकते हैं ऑप्शन है कौन सा, चौथा बिल्कुल सही। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 541 के बारे में। आपको गिवन है x plus one by x जो है कितना है वो 3 है। आपको पूछ रहा है x square plus one by x square क्या होगा, तो दोनों तरफ स्क्वायर करना है, सिर्फ इतना सा काम है। A प्लस बी का होल स्क्वायर होगा a square plus b square plus two a b, ठीक है, और थ्री का स्क्वायर होगा नाइन। ये कैंसिल आउट हो गया। इसकी वैल्यू निकालनी है तो ये तो अपनी जगह पर ही रह जाएगा और ये जो प्लस का टू है उधर जाकर माइनस का हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा सेवन, जो कि हमारा तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 542 के बारे में। 542 क्या कह रहा है देखिए, if x plus y plus z is equals to zero, x cube plus y cube plus z cube plus three x y z is equals to, तो x plus y plus z is equals to zero है तो एक फॉर्मूला होता है ए बी में होता है, हम x में लिख लेते हैं a cube plus b cube plus c cube plus of three a b c, जो कि एक्स वाई जेड चल रहा है यहाँ पर, वो बराबर होता है आपके किसके, a plus b plus c जो कि एक्स वाई जेड चल रहा है यहाँ पर, फिर a square plus b square plus c square जो कि एक्स वाई जेड चल रहा है, ए बी बी सी और सी ए जो कि एक्स वाई जेड चल रहा है, ये इसके बराबर होता है एल्जेब्रा का फॉर्मूला। तो इसमें इसकी वैल्यू इन्होंने जीरो दे दी है, तो इसका मतलब जीरो का इस पूरे से मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्वल्स टू में कितना आएगा जीरो, और किसके इक्वल्स टू में, इसके, और इसी का मान पूछा है तो वो जीरो होगा, जो कि हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 543 उसके बारे में। What is the remainder when 4 power 96 is divided by 6? तो 4 पावर 96 है, यूनिट डिजिट पर फोकस करते हैं थोड़ा सा, तो पावर कितनी है 96, तो पावर में हम किससे डिवाइड करते हैं जब यूनिट डिजिट निकालते हैं तब 4 से। 4 से ही क्यों डिवाइड करते हैं, क्योंकि हर 4 के बाद में वही रिपीटेशन आता है इसलिए। तो 4 से डिवाइड किया तो मैं देख सकता हूं कि रिमाइंडर मतलब कितना रह जाएगा, तो फोर से ये गया आपके कितना टू टाइम्स, फिर कितना वन सिक्सटीन, तो फोर टाइम्स, तो ट्वेंटी फोर टाइम्स ये कंप्लीटली डिविजिबल हो गया है। तो रिमाइंडर कितना रह रहा है आपके पास यहाँ पर जीरो। और हमें पता है जब यूनिट डिजिट के बारे में बात करते हैं और रिमाइंडर जीरो रह जाता है तो जो पावर होती है उस पावर को हटाकर हम क्या कर लेते हैं, पावर फोर लगा लेते हैं। तो फोर की पावर फोर करूंगा जो कि सिक्सटीन का स्क्वायर होगा, जो कि होता है टू फिफ्टी सिक्स। उस टू फिफ्टी सिक्स को डिवाइड करेंगे हम सिक्स से तो भी हमारा आंसर बन जाएगा। तो सिक्स से डिवाइड किया तो सिक्स से ये गया कितना फोर टाइम्स ट्वेंटी फोर, फिर कितना है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन है तो कितने टू टाइम्स चला जाएगा ट्वेल्व, फिर कितना रह जाएगा फोर। तो यही हमारा आंसर होगा जो कि ऑप्शन पहला आपका बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है फाइव फोर्टी फोर के बारे में। फाइव फोर्टी फोर आपको कह रहा है in the question given below if the given mathematical symbols are changed from plus to divide, जो प्लस है उसे कर देंगे divide, minus two multiply, minus को कर देंगे multiply, divide to minus, divide वाले को कर देंगे minus, and from multiply to plus, multiply को कर देंगे प्लस। अब आपको बताना है कि कौन सा आंसर सही होगा इसके लिए। तो सबसे पहले तो डिवाइड ही करना है, तो 67 मल्टीप्लाई 119 अपॉन 17 मल्टीप्लाई 27 माइनस 259। तो 17 से इसको मैं कैंसिल आउट कर सकता हूं, तो ये कितने टाइम्स चला जाएगा, तो ये हम देख सकते हैं कितने टाइम्स जा रहा है, सेवन टाइम्स सेवेंटी, और ये कितना हो जाएगा 49, बिल्कुल सेवन टाइम्स में ये चला जाएगा। अब क्या करना है, मल्टीप्लाई, तो इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन और माइनस का 259। चलिए देख लेते हैं तो कितना हो जाएगा इन तीनों, ये मल्टीप्लाई नहीं यहाँ पर प्लस है, चलिए 67 प्लस है ये, ठीक है, मल्टीप्लाई है आपके कौन सा, ये वाला, तो 27 का 7 से मल्टीप्लीकेशन होगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 140 और ये 49, तो 189। इनको ऐड करना है तो ऐड कर लेते हैं, 9 और 7 ये कितना हो गया आपके 6, और फिर ये हो गया आपके कितना 6 और ये 7 और ये कितना हो गया 5 और ये कितना 2, ये 259। तो आंसर आ रहा है माइनस का 3, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। बात करते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, जो कि इस वीडियो का भी लास्ट है और हमारे इस चैप्टर का भी लास्ट क्वेश्चन है। तो वो क्वेश्चन है 545। क्या कह रहा है देखिए, सिंपल सा क्वेश्चन है। इसको जैसा कि आपको पता है ए मानेंगे, इसको बी मानेंगे। ये क्या हो गया ए, ये बी और ये ए और ये बी। तो ऊपर फॉर्मूला बन रहा है A cube plus B cube का, जो कि होता है A plus B A square plus B square minus of A B, नीचे आ रहा है आपके A square plus B square minus of A B, cancel out हो रहा है बिल्कुल, क्या बच रहा है ए प्लस बी, तो ए प्लस बी हमारा आंसर हो गया। तो ए है 0.73, बी है 0.27, इनको ऐड करके ही लिखना है जो कि हम लिख सकते हैं और जो कि साफ साफ दिख रहा है आपको कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। तो इसका मतलब ऑप्शन आपका फोर्थ बिल्कुल सही होगा। तो ये था हमारा simplification का लास्ट क्वेश्चन। बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के बारे में। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital tyari.